के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन Coast Guard भारतीय तट रक्षक की न्यू रिक्रूटमेंट Notification के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहाँ से आप इसमें आवेदन करेंगे। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको क्लिक रजिस्टर करना होगा क्रिएट अकाउंट वाले ऑप्शन पर। यहाँ पर देखिए कुछ बेसिक जानकारी है, जैसे सबसे पहले है आपका नाम। तो फ्रेंड्स आपका जो भी नाम है वो आप यहाँ एंटर करेंगे, आपका फादर नेम यहाँ एंटर करेंगे, आपका मदर नेम आप एंटर करेंगे, नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी है, जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, आपको आपकी मेल आईडी और आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर आपको एंटर करना होगा। इसके बाद आपको जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। एक ओटीपी आपकी जनरेट होगी, ओटीपी फ्रेंड्स मेल आईडी और आपको एसएमएस के जरिए मिलेगी, जो कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर फिल करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स दिए गए सबमिट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर सकते हैं। ये ध्यान रखिएगा मेल आईडी और जो मोबाइल नंबर है वो एक्टिव एंड वैलिड होने चाहिए और इस प्रोसेस में ये चेंज नहीं होंगे, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद ही फ्रेंड्स आप यहाँ पर दिए गए सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए जो आपका साइन अप प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद रजिस्टर मेल आईडी और मोबाइल पर आपको फ्रेंड्स आपकी जो डिटेल्स हैं वो सेंड कर दी जाएंगी। इसके बाद आप ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपकी मेल आईडी को जो पासवर्ड आपको मिला है और ये कैप्चा कोड डालकर फ्रेंड्स आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अब आपको रीसेट पासवर्ड का एक ऑप्शन मिलेगा, तो आपको न्यू पासवर्ड बनाना है। न्यू पासवर्ड कैसा होना चाहिए, तो आठ से सोलह कैरेक्टर का पासवर्ड होना चाहिए, जिसमें आपके upper case, lower case, number और स्पेशल कैरेक्टर जो आपको यहाँ पर दिए गए हैं ये आपके पासवर्ड में इंक्लूड हों। तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो पासवर्ड है वो आपको बनाना होगा और पासवर्ड यहाँ बनाने के बाद फ्रेंड्स आप इसे यहाँ पर कंफर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स सैंपल के तौर पर मैंने पासवर्ड लिख दिया है। जैसे आप यहाँ पर कैपिटल लेटर्स, स्मॉल लेटर्स, आप स्पेशल कैरेक्टर, नंबर यहाँ पर यूज़ करेंगे, पासवर्ड को कंफर्म करेंगे और उसके बाद ही फ्रेंड्स आप यहाँ से कंटिन्यू कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स पासवर्ड कंप्लीट होने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपका डैशबोर्ड है ये आपका ओपन हो जाएगा। डैशबोर्ड होने के होने के बाद फ्रेंड्स एडवर्टाइजमेंट का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर फ्रेंड्स जो एडवर्टाइजमेंट है उसको आप ओपन कर लेंगे। इसके बाद आप गाइडलाइन को यहाँ पर चेक कर सकते हैं, आपको जो गाइडलाइन है वो यहाँ पर दी गई है। आपको फ्रेंड्स जो भी गाइडलाइन है इनको ध्यान से पढ़ लेना है और इसके बाद फ्रेंड्स आप इसे डिक्लेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने पर्सनल इन्फॉर्मेशन सेक्शन होगा, जिसमें आप अपना नाम, फादर नेम, मदर नेम आपको यहाँ देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपका मैरिटल स्टेटस आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई एडिशनल नंबर है तो वो आप यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे, नीचे आने पर आपको आधार कार्ड नंबर देना है जो कि ऑप्शनल है। ID card friends ID card number आपको देना है और उस आईडी कार्ड का जो नंबर है वो आपको कंफर्म करना होगा। आइडेंटिफिकेशन मार्क में कोई भी कट का निशान, कोई मोल, कोई बर्न का निशान है आपके चेहरे, हाथ, पैर पर, आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। नहीं है तो आप नो मार्क की एंट्री कर सकते हैं।
इसके बाद है आपका DOB section means date of birth section. तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर आपकी एंटर करनी होगी। और साथ में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए आपकी जो कैटेगरी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। आपकी जो भी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको बताना है ऑलवेज वैलिड है या वैलिडिटी डेट मेंशन है, तो आपको देना होगा। और ये कब तक वैलिड है आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। यहाँ पर डेट ऑफ इशू आपको देना होगा, तो आपकी कास्ट सर्टिफिकेट पर ये जानकारी मेंशन होती है। इसके बाद ही फ्रेंड्स आप यहाँ से आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। मैं अभी सिर्फ सैंपल के तौर पर डाटा यहाँ पर आपको शो करके दिखा रहा हूँ। इसके बाद proof of date of birth में आप टेन की मार्कशीट या बर्थ सर्टिफिकेट सेलेक्ट कर सकते हैं। एज में अगर आपको छूट चाहिए तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। फीस में छूट चाहिए तो यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। ये डिपेंड करता है आपकी कैटेगरी पर। जैसे मान लीजिए आप एससी कैंडिडेट है तो ये ऑटोमेटिक आपको देखिए यहाँ पर फीस में छूट शो करेगा। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपकी कौन सी कैटेगरी है। एम्प्लॉयमेंट टाइप में फ्रेंड्स यहाँ पर इनमें से कोई कैटेगरी है तो सेलेक्ट कीजिए, नहीं तो आप अनएम्प्लॉयड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको आईडी प्रूफ आधार कार्ड और टेन का मार्कशीट आपको अपलोड करना होगा। यहाँ पर आपसे कहा गया है स्कैन द ओरिजिनल डॉक्यूमेंट. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ही जेपीजी या फ्रेंड्स आपके यहाँ पर जो फॉर्मेट है उसमें आपको अपलोड करना है पचास से डेढ़ सौ के बी के साइज में। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए पोस्ट सिलेक्शन का ऑप्शन है, तो आप जीडी के लिए, सीपीएल के लिए, लॉ एंट्री के लिए, असिस्टेंट कमांडेंट टेक्निकल के लिए, जिसके लिए आप अप्लाई करना चाहें आपको यहाँ पर देखिए उसकी जो एलिजिबिलिटी कंडीशन है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो आपको फ्रेंड्स उस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई आप करना चाहते हैं। और नीचे आपको क्वालिफिकेशन लेवल मिल जाएगा। आप ten plus two plus graduation है, डिप्लोमा प्लस ग्रेजुएशन है, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो ऑप्शन है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसको सेलेक्ट करने के बाद आप सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स क्वालिफिकेशन सेक्शन में देखिए फ्रेंड्स आपसे पूछा गया है ट्वेल्थ आप पास आउट है या नहीं है, आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है, मतलब आपने इसको कब पास किया है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको आपका बोर्ड सेलेक्ट करना होगा, थोड़ा सा वेट करना होगा क्योंकि साइट का जो सर्वर है वो स्लो है। इसके बाद ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट नंबर आपको मेंशन करना है। ग्रेडिंग सिस्टम आपका क्या है, परसेंटेज है तो परसेंटेज सेलेक्ट कीजिए, सीजीपीए है तो आप सीजीपीए सेलेक्ट कर सकते हैं, ग्रेड है तो आप ग्रेड सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए बोर्ड का ऑप्शन आने के बाद आप बोर्ड सेलेक्ट कर लेंगे, आपका सर्टिफिकेट नंबर मेंशन कर देंगे, परसेंटेज है तो परसेंटेज, सीजीपीए है तो सीजीपीए ये आपको देना होगा। तो ये फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया है सीजीपीए में aggregate percentage as per conversion formula. तो आपको फ्रेंड्स आपकी परसेंटेज काउंट कर कर मेंशन करनी है और सीजीपीए एंटर करना है। तो अगर आपको सीजीपीए तो परसेंटेज नहीं पता तो आप गूगल का हेल्प ले सकते हैं, या फ्रेंड्स आप 9.5 से मल्टीप्लाई करेंगे सीजीपीए तो आपका परसेंटेज यहाँ पर आ जाएगा। तो ये फ्रेंड्स बेसिक जानकारी है जो कि आपको देनी होगी। इसके बाद नीचे है फ्रेंड्स फिजिक्स के मार्क्स, तो आपको यहाँ पर आपके फिजिक्स में कितने नंबर्स रहे हैं, आपके मैथ में कितने नंबर रहे हैं वो आपको देना है, और ये कितने में से कितने आए हैं वो आपको जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड करनी है और उसके बाद आप डाटा को सेव कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ट्वेल्थ की जानकारी सेव करने के बाद आपको फ्रेंड्स ग्रेजुएशन डिटेल का ऑप्शन मिलेगा, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स आपको अब आपकी जो डिग्री है उसकी जानकारी आपको यहाँ पर प्रोवाइड करनी है। अगर आपकी ये कंप्लीट है तो आप यस कर सकते हैं, कंप्लीट नहीं है तो आप नो कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स आपसे कहा गया है फाइनल ईयर में या फाइनल सेमेस्टर में आप अपेयरिंग है या आपका रिजल्ट अवेटेड है तो आप यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो आपको नो करने पर ही ये ऑप्शन आपको मिलेगा, तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं कि आपका रिजल्ट अवेटेड है। इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए non issue of degree certificate, तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो सर्टिफिकेट यहाँ पर जो अटैच किया गया है ये आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देना होगा बाद में, जो कि आपका देखिए डाउनलोड यहाँ पर हो जाएगा। ये इस तरह का आपका यहाँ पर जो है सर्टिफिकेट रहने वाला है। अगर आपकी ये कंप्लीट है तो आप सिंपली यस पर क्लिक कर देंगे। आपका पासिंग ईयर क्या है, मतलब आपने इसको कब पास किया है आप उसकी जानकारी देंगे। डिग्री का नाम क्या है, तो आपको यहाँ पर मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं डिग्री के, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स जो क्वालिफिकेशन सेक्शन है ये आप ज़रूर ध्यान से पढ़ें। इसके लिए फ्रेंड्स जब आप क्वालिफिकेशन को देखते हैं तो यहाँ पर देखिए जैसे आप जीडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो डिग्री आपके पास होनी चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, पर आपके पास मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स भी होना ज़रूरी है टेन प्लस टू लेवल पर। तो इस तरह से आपको यहाँ पर एलिजिबिलिटी कंडीशंस को फुलफिल करना होगा। इसके बाद आपका यहाँ पर देखिए ग्रेजुएशन स्ट्रीम कौन सी है, यूनिवर्सिटी कौन सी है, तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं अभी सिर्फ सैंपल के तौर पर सेलेक्ट कर रहा हूँ। कोर्स की ड्यूरेशन क्या है आपके ईयर्स में, ग्रेडिंग सिस्टम में परसेंटेज है, सीजीपीए है, ग्रेड सिस्टम है, वो आप दे सकते हैं और आपकी परसेंटेज आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो आपका जो डॉट है वो आपका नहीं लगता है, तो आपको आपका जो आपका जो परसेंटेज है वो आपको राउंड फिगर में लिखना होगा। इसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपको देने हैं आपके ग्रेजुएशन मार्क्स। तो सबसे पहले ऐड का ऑप्शन है तो आप ऐड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए ईयर वन, तो आपको ईयर वन यहाँ पर सेलेक्ट करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आपके नंबर्स की एंट्री करनी है। अब देखिए एनुअल सिस्टम है, सेमेस्टर सिस्टम है या आपका ट्रिम सिस्टम है। तो अगर आपका एनुअल है तो एनुअल सेलेक्ट कीजिए, सेमेस्टर है तो सेमेस्टर सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पर अपने नंबर्स की आप एंट्री कर सकते हैं। तो आपके जितने भी नंबर्स आपने ऑब्टेन किए हैं और ये जितने में से भी आपने ऑब्टेन किए हैं वो आप यहाँ पर जानकारी दे सकते हैं। तो अभी सिर्फ मैं यहाँ पर डाटा आपको सैंपल के तौर पर शो करके दिखा रहा हूँ, आपका जो एक्चुअल डाटा है, आपके एक्चुअल जो नंबर है वो आप देंगे। इसी तरह से फ्रेंड्स आप ईयर टू पर आएंगे, इसके बाद आप इसको भी ऐड करेंगे, आप ईयर थ्री पर आएंगे। इस तरह से आपको ईयर्स यहाँ पर ऐड करने हैं। सेम सेमेस्टर सिस्टम है तो सेमेस्टर, आपका एनुअल सिस्टम है तो एनुअल, वो आप डालेंगे और उसके बाद डाटा को सेव कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपके एड्रेस का। तो देखिए फ्रेंड्स पूरा एड्रेस जो भी आपका है, आपका हाउस नंबर क्या है, आपका स्ट्रीट क्या है, वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर जानकारी मेंशन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो भी आपको जानकारी प्रोवाइड करनी है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। आपका स्टेट या यूटी कौन सा है तो ये आपको यहाँ पर यूटी की लिस्ट मिल जाती है, स्टेट की लिस्ट मिल जाती है, आप सेलेक्ट कर सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, थोड़ा सा वेट आप कर सकते हैं क्योंकि अभी सर्वर का जो है प्रॉब्लम है तो साइट थोड़ी स्लो चल रही है, तो आप वेट करेंगे। कोई सब डिस्ट्रिक्ट है तो दे सकते हैं। पिन कोड क्या है, आपका पोस्ट ऑफिस कौन सा है, ये आपको देना है। परमानेंट आपका जो जो प्रेजेंट एड्रेस है वो सेम है तो आप सेम पर क्लिक कीजिए, ये कॉपी हो जाएगा। अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स डोमिसाइल स्टेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, तो डोमिसाइल स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ से इस डाटा को सेव कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स एडिशनल डिटेल में आपके पास एनसीसी का देखिए सर्टिफिकेट है तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग आपके खिलाफ है या नहीं है आप उसकी जानकारी देंगे। कन्विक्टेड है by a court of India तो आप यहाँ पर यस या नो करेंगे। आपको कभी एग्जाम देने से मना किया गया है, नहीं किया गया है, आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे और डाटा को सेव कर देंगे। डाटा यहाँ पर एक बार सेव करने के बाद आपका फ्रेंड्स जो नेक्स्ट ऑप्शन है जो कि आपका है यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड का, ये ओपन हो जाएगा। अब डॉक्यूमेंट अपलोड में फ्रेंड्स आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, वो क्या है तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जब आप पेज नंबर सात पर आते हैं तो सबसे पहले आपको ऑप्शन मिलता है फोटोग्राफ का। अब फोटोग्राफ फ्रेंड्स आपसे ध्यान रखिएगा, फोटोग्राफ में फ्रेंड्स जो आप फोटो अपलोड करेंगे इसमें फ्रेंड्स आपके ब्लैक स्लेट होनी चाहिए फ्रंट ऑफ his chest और उस पर नाम और डेट ऑफ फोटोग्राफ मेंशन होना ज़रूरी है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको फोटो अपलोड करनी है, इस तरह से सैंपल आपको दिया गया है, सिग्नेचर आपको अपलोड करना है, लेफ्ट थंब इंप्रेशन और राइट थंब इंप्रेशन आपको अपलोड करना है। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि अगर आपका यह अपलोड नहीं होता है तो अपलोड करने के लिए आपको करना क्या है, जो भी आपका फाइल नेम है उस पर देखिए फाइल नेम आपको ये रखना है, जैसे पासपोर्ट अंडरस्कोर फोटोग्राफ, तभी आपका ये अपलोड होगा। सिग्नेचर के लिए सिग्नेचर, लेफ्ट थंब इंप्रेशन के लिए आपको ये वाला नाम, राइट थंब इंप्रेशन के लिए ये वाला नाम, तो ये फाइल का नाम होना चाहिए, तभी फाइल आपकी यहाँ पर अपलोड होगी। तो मैंने फ्रेंड्स सैंपल के तौर पर यहाँ पर देखिए जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपलोड कर दिए हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर डाटा को सेव कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपकी एग्जाम सिटी सेलेक्ट करनी है। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे पूछेगा कि जो आपकी जो सिटी है वो फ्रेंड्स यहाँ पर जो प्रेजेंट एड्रेस है उसके 30 किलोमीटर रेडियस में है या नहीं है। अगर कोई सिटी है तो यस कर सकते हैं, नहीं है तो आप यहाँ पर सिंपली नो कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर प्रेफरेंस देनी है। आपसे यहाँ पर कहा गया है please select your next four preference nearest to present address. तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका प्रेजेंट एड्रेस है उसके नियरेस्ट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। सबसे पहले फ्रेंड्स आप एड्रेस पर जाएंगे, आपको स्टेट सेलेक्ट करना है और उसके बाद आप सिटी चूज कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको कोई और आपका जो स्टेट या यूटी आप सेलेक्ट करना चाहें तो वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो ये बेसिकली आपका यहाँ पर जो है आपको सेलेक्ट करना है आपके जो एग्जाम सेंटर है उसको। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो डाटा है उसको आप यहाँ पर फ्रेंड्स सेव कर सकते हैं। डाटा एक बार आपकी यहाँ पर सेव हो जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन जो आएगा वो आएगा स्टेज टू सिटी सिलेक्शन का। स्टेज टू सिटी सिलेक्शन में फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको सेलेक्ट करनी है आपको देखिए सिटी, तो आपके अकॉर्डिंग जो भी सिटी आप यहाँ पर प्रेफरेंस में देना चाहें वो आप दे सकते हैं और इसके बाद इसको भी सेव कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स मिलेगा आपको प्रीव्यू सेक्शन। यहाँ पर सबसे पहले आपको सिटी मेंशन करनी है और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर डाटा को डिक्लेयर करना है। और डाटा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए डिक्लेयर करने के बाद आप यहाँ पर नीचे आएंगे। अगर आपको लगता है कोई गलती है तो आप उसे रीसेट कर सकते हैं, सही कर सकते हैं, नहीं है तो आप डायरेक्टली इसको सेव कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने फॉर्म को फाइनली यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं। फॉर्म का फाइनल सबमिट होने के बाद आपको देखिए व्यू एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ से जो आपका प्रिंट आउट है वो निकाल कर रख सकते हैं। अब देखिए अगर आपका पेमेंट लगता है तो आप मेक पेमेंट कर सकते हैं किसी भी बैंक के credit card, debit card, net banking से। और अगर आपका पेमेंट नहीं लगता है उस कंडीशन में आपको डायरेक्टली व्यू एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। तो मैंने आपको प्रोसेस बता दी है।